बिलास्पूर में आयोजित की गई राजेस तरिय अंडर 19 छात्राओं की स्कूली खेल प्रतियोगीता का आज समापन हुआ है। बतादे की राजकिय वरिष्ट माध्यमिक पाक्षाला में हुई इस आयोजियन में तक्निकी शिक्षा मंतरी राजेश धर्माणी ने मुख्य अतिति के रूप में शिर्कत की। इस दोरान उन्होंने विबिन खेलो, योगा, पैड्मिंटन, जूडो, चेस और वेटलिफ्टिंग में विजेता टीमों को पुरुश्कृत किया। वही स्प्रतियोगीता में प्रदेश भर के करीब 464 खिलाडियों ने हिस्सा लिया था। बता दे कि बैड्मिंटन में कांगडा ने बाजी मारी जबकि मंडी दूसरे स्थान पर रहा। वक्सिंग प्रतियोगीता में शिमला प्रथम और उना दुएते स्थान पर रहे। इसे प्रकाल जोडों में बिलासपूर हमीरपूर के टेम ने पहला स्थान पाया। वही सोलन के टेम दूसरे स्थान पर रही। चेस में हमीरपूर प्रथम और चमबा दुएते स्थान पर रहे। साथ ही कुराश खेल में सोलन ने पहला और शिमला ने दूसरा स्थान हासिल किया। पंजाब केसरी टेवी के लिए बिलासपूर से सुभास ठाकुर की रिपोर्ट।